नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा। फ्रेंड्स, मैं आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं अपने channel YMW Solutions पे। तो फ्रेंड्स, मैं आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप Luminous Battery का डिस्ट्रीब्यूटरशिप और डीलरशिप आप कैसे ले सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में मैंने आपको बताया है कि अगर आपको Luminous Battery का डीलरशिप या डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना है तो उसके लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है, प्लस उसके लिए आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और आपके डीलरशिप या डिस्ट्रीब्यूटरशिप पे जो है Luminous Battery आपको कितना कमीशन प्रोवाइड करती है। और अगर आप लोगों को Luminous Battery का डीलरशिप या डिस्ट्रीब्यूटरशिप के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है तो आप उसके लिए ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप मेरे इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें ताकि आपको इस वीडियो की पूरी जानकारी मिल पाए। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे इस वीडियो पे नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें ताकि फ्रेंड्स जितने भी मेरे नए नए वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर।
तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं Luminous कंपनी के बारे में। Luminous कंपनी एक इंडियन कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर गुड़गांव हरियाणा में है। और फ्रेंड्स, Luminous कंपनी इंडिया में बहुत ही बड़े लेवल पे काम करती है। सिर्फ इंडिया में नहीं, ये कंपनी जो है 36 कंट्रीज़ में इस कंपनी का प्रोडक्ट आपको अवेलेबल मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर इसके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स के बारे में बात करें तो टोटल 7 मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स अवेलेबल है। और ये कंपनी जो है बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स का मैन्युफैक्चरिंग करती है, जैसे कि आपको इन्वर्टर बैटरीज मिल जाएगा, सोलर बैटरी मिल जाएगा, इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस मिल जाएंगे, fans, modular switches and LED lightings, मतलब बहुत ही वाइड रेंजेस प्रोडक्ट इस कंपनी के अवेलेबल हैं। तो फ्रेंड्स, अगर इस कंपनी के नेटवर्क के बारे में बात करें तो डिस्ट्रीब्यूटरशिप नेटवर्क जो है 2900 प्लस डिस्ट्रीब्यूटरशिप है और डीलरशिप के बारे में बात करें तो 70,000 प्लस डीलरशिप है। तो इन सभी डाटा से आप समझ सकते हैं ये कंपनी कितनी बड़ी है और इंडिया में पूरे कितने बड़े लेवल पे काम कर रही है। तो फ्रेंड्स, ये कंपनी जो है अब चाह रही है और भी लोगों तक पहुंचना और भी लोग इनके प्रोडक्ट्स यूज़ करें, इसलिए ये कंपनी जो है डिस्ट्रीब्यूटरशिप या फिर डीलरशिप प्रोवाइड कर रही है। तो अगर आप बैटरी का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपके लिए Luminous Battery का डीलरशिप या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, जिसे आप लेकर आप अपना अच्छा एक बिजनेस बिल्डअप कर सकते हो, उसके साथ साथ एक बहुत ही अच्छा फायदा भी अर्न कर सकते हो। देन चलिए फ्रेंड्स, उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको Luminous Battery का डीलरशिप या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना तो उसके लिए आपकी एलिजिबिलिटी और रिक्वायरमेंट्स क्या क्या होने वाली है। तो फ्रेंड्स, मैं बता दूं जो भी एप्लीकेंट्स यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं उनका मिनिमम एज जो है 21 इयर्स होना चाहिए। उसके साथ साथ यहाँ पर उस एप्लीकेंट्स का मिनिमम क्वालिफिकेशन 10-12 होना चाहिए। एंड उसके साथ साथ जो भी एप्लीकेंट्स अप्लाई कर रहे हैं उनके पास Battery dealership या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप बिजनेस के बारे में उनको नॉलेज होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, ताकि वो जब भी Battery dealership या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप बिजनेस स्टार्ट करे तो उनको इनिशियली कोई भी प्रॉब्लम ना हो। उनके पास अगर नॉलेज होगा कि कैसे मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा सेल दे सकते हैं, कैसे न्यू न्यू कस्टमर्स को अपने पास जोड़ सकते हैं, ठीक है, उसके साथ साथ कैसे जो है मार्केट के स्ट्रेटेजी को अगर वो जानते होंगे, अगर उनके पास एक्सपीरियंस होगा तो उनको इनिशियली कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो कोई बात नहीं है, कंपनी आपको तब भी डीलरशिप दे देगी, लेकिन इनिशियली जो है आपको थोड़ा प्रॉब्लम होगा। अप्रोक्स सिक्स मंथ लगेगा आपको पूरे अच्छे से स्टेबल होने में, मतलब अपने बिजनेस में। उसके साथ साथ फिर आप उसके बाद ही जो है आप अपना अच्छा से अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकेंगे। देन उसके बाद जो है आपको कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी। देन चलिए फ्रेंड्स, उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको Luminous Battery का डीलरशिप या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना है तो उसके लिए आपका इन्वेस्टमेंट टोटल कितना आएगा। तो फ्रेंड मैं बता दूं, आपका जो इन्वेस्टमेंट है यहाँ पर डिपेंड करता है कि आप अपना बिजनेस जो है कितने बड़े लेवल पर स्टार्ट करना चाहते हो और आप डीलर बनना चाहते हो या फिर डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हो। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, यहाँ पर अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर चूज़ करते हो तो यहाँ पर जो आपको 300 टू 400 बैटरी जो है इनिशियली आपको परचेस करना होता है, जिसमें आपको 50 टू 55 लाख के आसपास जो है आपको खर्च पड़ जाता है। तो इसमें सिर्फ बैटरीज नहीं होते हैं, बैटरी इन्वर्टर दोनों होता है। देन उसके साथ साथ अगर आप डीलरशिप लेते हो तो उसमें आपको 50 टू 100 बैटरीज के अराउंड आपको परचेस करना होता है। ये आपके एरिया वाइज पे जो है वेरी कर सकता है, कहीं कहीं पे जो 100 टू 200 बैटरीज दिया जाता है डीलरशिप में। तो ये डिस्ट्रीब्यूटर पे डिपेंड करता है कि वो कितने नंबर ऑफ बैटरीज पे जो है डीलर्स बना है, ठीक है। तो ये एरिया टू एरिया डिपेंड कर सकता है, लेकिन यहाँ पर जो है मैं अपने एरिया के हिसाब से लिखा हूँ, मिनिमम 100 टू 50 टू 100 बैटरीज आपको डीलरशिप में रखने होते हैं, जिसमें 12 टू 15 लाख के आसपास जो है आपको डीलरशिप स्टार्ट करने में लगता है। देन उसके साथ साथ फ्रेंड्स यहाँ पर जो है शॉप कॉस्ट, गोडाउन कॉस्ट आपको लगेगा। तो अगर आपके पास पहले से ऑलरेडी है देन आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। अगर अगर नहीं है तो ये जो है एरिया टू एरिया डिपेंड करता है, आप किस एरिया में रह रहे हो उसके हिसाब से जो है आपका रेंटल कॉस्ट लगता है। उसके साथ साथ यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट जोड़ सकते हो, जो भी आप शॉप लोगे, गोडाउन लोगे, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट लगेगा। उसके साथ साथ यहाँ पर जो है कुछ इक्विपमेंट्स रखने होंगे, जैसे कि कंप्यूटर या लैपटॉप हो गया, प्रिंटर हो गया, बिलिंग सॉफ्टवेयर होना चाहिए आपके पास। उसके साथ साथ यहाँ पर आपके पास स्टाफ होना चाहिए कुछ, तो उसका जो है आप कॉस्ट भी जोड़ सकते हो, स्टाफ कॉस्ट यहाँ पर ऐड कर सकते हो। उसके साथ साथ यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस मतलब अदर चार्जेस रख लेते हैं, मिसलेनियस चार्जेस जो है वन लाख के आसपास जो है आपको लग जाएगा। देन फ्रेंड्स मैं बता दूं यहाँ पर जो है अगर आप Battery dealership लेते हो तो यहाँ पर कोई किसी भी तरह का जो है सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट नहीं होता है। तो फ्रेंड्स अगर आप Battery dealership या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो अगर आप डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना चाहते हैं तो मिनिमम जो है आपके पास 50 टू 55 लाख के आसपास होना चाहिए। अगर आप डीलरशिप लेना चाहते हैं तो आपके पास मिनिमम 10 टू 15 लाख के आसपास होना चाहिए। अगर आपके पास इतना इन्वेस्टमेंट है फ्रेंड्स तो आप आसानी से डिस्ट्रीब्यूटरशिप या फिर डीलरशिप ले सकते हैं। देन चलिए फ्रेंड्स उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको Luminous Battery का डीलरशिप या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना है तो उसके लिए आपको स्पेस की रिक्वायरमेंट कितना होती है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं यहाँ पर स्पेस की रिक्वायरमेंट जो है 400 टू 700 स्क्वायर फीट जो है आपके लिए एनफ है अगर आप डिस्ट्रीब्यूटरशिप या फिर डीलरशिप लेते हो तो।
और फ्रेंड्स अगर आप Luminous Battery के साथ साथ अगर आप किसी और भी कंपनी का बैटरी बेचना चाहते हो, सेल करना चाहते हो या फिर उसका डीलर या फिर डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हो तो उसके हिसाब से जो है आपका एरिया रिक्वायरमेंट जो है और भी थोड़ा बढ़ जाएगा और भी ज़्यादा लगेगा। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी कंपनी के साथ जा रहे हो और फिर कितने कंपनी के साथ काम कर रहे हो। एंड उसके साथ साथ यहाँ पर अगर शॉप स्पेस की बात करें तो शॉप स्पेस यहाँ 100 टू 200 स्क्वायर फीट एनफ है। एंड गोडाउन के लिए अगर बात करें तो 300 टू 500 स्क्वायर फीट एनफ होता है। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास 400 टू 700 स्क्वायर फीट के आसपास अगर एरिया है देन आप आसानी से डीलरशिप या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप के लिए एलिजिबल हो सकते हो। लेकिन फ्रेंड आप जब भी अपने शॉप के लिए स्पेस चूज़ करते हो तो ये ज़रूर श्योर कर लें कि आप जिस भी कंपनी का डीलरशिप या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना चाहते हैं उसका डीलर या डिस्ट्रीब्यूटर आपके शॉप के अप्रोक्स टू टू थ्री किलोमीटर के अंदर में कहीं भी उस कंपनी का डीलर या फिर डिस्ट्रीब्यूटर नहीं होना चाहिए, तभी जो है आपको कंपनी यहाँ पर डीलर या फिर डिस्ट्रीब्यूटर बनाती है। देन चलिए फ्रेंड्स उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको Luminous Battery का डीलरशिप या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप के लिए आपको अप्लाई करना है तो उसके लिए आपको कौन कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ती है। तो फ्रेंड यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स में आपके पर्सनल डॉक्यूमेंट में जैसे कि आईडी प्रूफ में आधार कार्ड, पैन कार्ड या फिर वोटर कार्ड आप दे सकते हो। उसके साथ साथ यहाँ पर एड्रेस प्रूफ में आप को अपना इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर राशन कार्ड दे सकते हैं। उसके साथ साथ आपके पास अपना फोटोग्राफ होना चाहिए, ईमेल आईडी होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए। उसके साथ साथ यहाँ पर आपके पास एक करंट अकाउंट होना चाहिए जिसके साथ आपको एक ब्लैंक चेक यहाँ पर कंपनी को सबमिट करना होता है। उसके साथ साथ फ्रेंड यहाँ पर आपके पास जीएसटी नंबर होना चाहिए, आपका आउटलेट ट्रेड लाइसेंस होना चाहिए और यहाँ पर जो है आईटी एनुअल रिटर्न मांगा जाता है कंपनी की तरफ से। तो, तो आपको जो है आईटी एनुअल रिटर्न देना होगा, अप्रोक्स टू इयर्स का जो है आपको देना होगा। देन उसके बाद जो है आपका प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट मांगा जा सकता है, जो भी आपका शॉप है, गोडाउन है, उसका जो है जितने भी सेल डीड या फिर जो भी रेंट एग्रीमेंट वगैरह है वो सब आपको यहाँ पर कंपनी मांग सकती है। उसके साथ साथ एक यहाँ पर एनओसी सबमिट करना होता है। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स है देन आप आसानी से Luminous Battery डीलरशिप या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप के लिए आप एलिजिबल हो सकते हो। देन चलिए फ्रेंड्स उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आप Luminous Battery का डीलरशिप या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेते हैं तो उसमें आपको कितना प्रॉफिट्स एंड मार्जिन मिलता है। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग सभी लोग जो है इसी चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं कि कितना प्रॉफिट्स एंड मार्जिन मिलता है बेसिकली और कितना इन्वेस्टमेंट लगता है, तो ये सेक्शन जो है आप अब पूरे अच्छे से समझिए कि प्रॉफिट एंड मार्जिन आपको कितना मिलेगा, कैसे मिलेगा और किस चीज़ों पे डिपेंड करता है। तो फ्रेंड मैं बता दूं यहाँ पर प्रॉफिट एंड मार्जिन जो है टोटली डिपेंड करता है आपके सेल पे कि आप कितना नंबर ऑफ सेल दे पा रहे हो, मतलब वन मंथ में या 45 डेज में आप कितना से कितना ज़्यादा बैटरी या इन्वर्टर सेल कर रहे हो Luminous का। उसके साथ साथ यहाँ पर कंपनी का कुछ टारगेट होता है, अगर आप उसको अचीव कर लेते हो तो आपको और भी एक्स्ट्रा यहाँ पर प्रॉफिट्स और बहुत सारे ऑफर्स, स्कीम्स वगैरह दिए जाते हैं। तो फ्रेंड अगर आप जब भी बैटरी का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा सेल देने की कोशिश करें ताकि आप जिस भी कंपनी के साथ यहाँ पर मिलके बिजनेस कर रहे हो वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा और भी ऑफर्स प्रोवाइड कर सके। देन चलिए फ्रेंड मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि अगर आप डिस्ट्रीब्यूटरशिप चूज करते हो तो यहाँ पर आपको अराउंड नेट प्रॉफिट मैं बताऊँ तो यहाँ पर फाइव टू सेवन परसेंट के आसपास जो है यहाँ पर प्रॉफिट होता है। ये नेट प्रॉफिट है फ्रेंड्स, ये मिनिमम जो है फाइव परसेंट और मैक्सिमम सेवन परसेंट।
लेकिन ये फाइव टू सेवन परसेंट का जो प्रॉफिट है ये सिर्फ आप जब डीलर को प्रोवाइड करते हो तो, अगर आप एज ए रिटेलर सेल कर देते हो, कभी-कभी मान लेते हैं डिस्ट्रीब्यूटर के पास भी कभी-कभी कोई कस्टमर चले जाते हैं, तो अगर आप एज ए रिटेलर सेल करते हो तो आपको ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास जो है यहाँ पर प्रॉफिट एंड मार्जिन मिल जाता है। और देन चलिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं अगर आप डीलरशिप लेते हैं तो उसमें आपको कितना प्रॉफिट एंड मार्जिन मिलता है। तो अगर आप डीलरशिप लेते हैं तो यहाँ पर आपको प्रॉफिट एंड मार्जिन जो है डिपेंड करता है डिस्ट्रीब्यूटर पे। यहाँ पर जो है डीलर्स के लिए फोर टू फाइव परसेंट के आसपास ही रहता है, लेकिन यहाँ पर जो है बहुत सारे चीज़ जो है कट ऑफ हो जाता है। ये टोटली डिपेंड करता है डिस्ट्रीब्यूटर पे कि आप, कि आप किस डिस्ट्रीब्यूटर से जो है ज्वाइन होके अपना सामान ले रहे हो, मतलब अपना बैटरी वगैरह ले रहे हो, ठीक है, उस पर डिपेंड करता है। आप बहुत ज़्यादा अगर बल्क में ऑर्डर करते हो उनके पास तो वो आपको थोड़ा और भी ऑफर दे सकते हैं या फिर और भी ज़्यादा डिस्काउंट दे सकते हैं। एंड उसके साथ साथ अगर आप उनको मंथली बहुत ही अच्छा सेल देते हो या फिर बहुत ही ज़्यादा अच्छा अच्छा सेल देते हो, देन उसके साथ साथ जो है यहाँ पर वो वो डिस्ट्रीब्यूटर जो है वो भी आपको बहुत सारे ऑफर्स एंड यहाँ पर डिस्काउंट वगैरह देते हैं। तो ये जो है टोटली डिपेंड करता है। ऐसे मैं यहाँ पर फोर परसेंट के आसपास बता सकता हूँ डीलरशिप के लिए, लेकिन ये जो है टोटली जो है और भी ज़्यादा हो जाता है। अगर जब आप डिस्ट्रीब्यूटर के साथ एक बार मिलते हो तो वहाँ पर सारे चीज़ें जो है बता दिए जाएंगे कि कितना आपको प्रॉफिट मिलेगा, कितना मार्जिन मिलेगा, कैसे आपको जो है कस्टमर को बेचना है, कितना तक बेचना है, कितना लोअर तक बेचना है, कितना हायर तक जाना है, ठीक है, ये सारे चीज़ जो है वो बता देंगे जब भी आप डिस्ट्रीब्यूटर या फिर कंपनी के साथ ज्वाइन होते हो तो। तो फ्रेंड अगर यहाँ पर आपको प्रॉफिट्स एंड मार्जिन के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको Luminous Battery के सेल्स एरिया सेल्स मैनेजर से आपको बात करना होगा। तो जब आप एक बार बात कर लेते हैं उनसे तो, तो आपको वो सारा चीज़ आपको बता देंगे कि कितना प्रॉफिट्स एंड मार्जिन मिलता है डीलरशिप एंड डिस्ट्रीब्यूटरशिप में।
देन चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग लास्टली बात करेंगे कि अगर आपको Luminous Battery का डीलरशिप या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप चाहिए तो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन में एक नंबर दिख रहा होगा, इस नंबर पे कॉल करके आप अपने एरिया सेल्स मैनेजर का नंबर ले सकते हैं। जिस भी आप एरिया में रहते हैं हर एरिया का एक सेल्स मैनेजर होता है। आप जब उस उनसे कॉन्टैक्ट कर लेंगे तब वो आपको सारे चीज़ों में हेल्प कर देंगे। आपको डीलरशिप लेना है या फिर डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना, वो आप उनसे कंसल्ट कर लीजिए और जो भी आगे का प्रोसेस होगा वो सारा चीज़ वो आपको करके दे देंगे। तो फ्रेंड्स इसके लिए जो आप डायरेक्टली इसके Website पे भी विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर जाकर आप इनका कॉन्टैक्ट फॉर्म भी भर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स आप इस नंबर पर भी डायरेक्टली कॉल करके आप डायरेक्टली अपने एरिया मैनेजर का नंबर ले सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। देन चलिए आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अभी के लिए जय हिंद।